आप देख रहे हैं kahani kursi ki. Manipur के मुद्दे पर दिल्ली में विपक्ष की जो कवायद चल रही है उसके बारे में आपको बताते हैं। इस Manipur हिंसा को लेकर विपक्ष लगातार मोदी सरकार को घेर रहा है और आज INDIA Alliance के सांसदों के एक डेलिगेशन ने इसी मुद्दे पर राष्ट्रपति Draupadi Murmu से मुलाकात की और उन्हें एक मेमोरेंडम सौंपा। राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपने के बाद इन सांसदों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। Mallikarjun Kharge ने कहा कि Manipur में 500 से ज्यादा घर जलाए गए। इसी की बात तुरंत पीछे से उनको टोका गया और उन्हें कहा गया कि 500 नहीं 5000 घर जलाए गए हैं और 200 लोगों से ज्यादा की मौत हो चुकी है। फिर Kharge ने बोला कि उन्हें संसद में बोलने से रोका जा रहा है, उनका माइक बंद कर दिया जा रहा है। Manipur में वो लोग, वो जो लोग देखकर आए हैं वो बताना चाहते हैं पार्लियामेंट में। तो सुनिए जरा विपक्षी सांसदों की बात, क्या कह रहे हैं वो राष्ट्रपति से मुलाकात करने के बाद।
महिलाओं के ऊपर अत्याचार, स्त्रियों का जो नंगा परेड किया गया, 500 से ज्यादा घर जलाए गए, 5000 घर जलाए गए और हमारे 200 से ज्यादा लोग मर चुके हैं और 500 से ज्यादा घायल हो चुके हैं। तो इसीलिए हम राष्ट्रपति का ध्यान खींचने के लिए हम सभी मिले। उन्होंने कहा ये जो आपका मेमोरेंडम है मैं इसके बारे में सोचूंगी, ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया है। दो कम्युनिटी, मैती कम्युनिटी और, अ, कुकी कम्युनिटी, ये दोनों में अब जो लड़ाई चल रही है इसको शांति के साथ रखना है तो प्रधानमंत्री वहां पर visit करना चाहिए था। 92 दिन हुए, अब तक वहां नहीं गए, उसके बारे में बोले नहीं, लास्ट में एक भाषण देंगे चले जाएंगे। तो ये बड़ी दुख की बात है।
राष्ट्रपति से मुलाकात हुई है, सुप्रीम कोर्ट इस मामले को सुन रहा है, बड़ी सख्ती दिखाई है Manipur सरकार के ऊपर, डीजीपी को तलब किया गया है, सारी एफआईआर का डेटा सुप्रीम कोर्ट ने मांगा है, ये सब कुछ चल रहा है। और देखिए हर्षवर्धन जी, इस वक्त जो पूरा देश का दो दिनों के अंदर जो घटनाएं हुई, Manipur की बात तो पीछे से चल रही है, Manipur हरियाणा में जो हो रहा है, मेवात में जो हो रहा है, उसका रिएक्शन आपको सोहना गुड़गांव में दिखाई दे रहा है, ट्रेन में जिस तरीके से एक आरपीएफ के शख्स ने चार लोगों की हत्या कर दी, इस सबको लेकर एक इस सब बरेली में हुआ, इस सबको लेकर के एक कलेक्टिव पिक्चर पेंट करने की कोशिश भी हो रही है कि देश संभल नहीं रहा।
वो तो बहुत ही सीआरपी बरेली में हुआ।
आ, नहीं देखिए,
जितनी भी घटनाएँ आपने बताई या जो हम लोग देख रहे हैं, ये सब देश को पीड़ा देने वाली है। और निश्चित तौर पर जहाँ जो सरकार है जवाबदेह वही है। हरियाणा में हो रहा है, नूह मेवात में हुआ, जवाबदेही खट्टर सरकार की है। Manipur में हुआ, जवाबदेही बीरेन्द्र सिंह सरकार की है। लेकिन जब आप कहते हैं कि जयपुर मुंबई एक्सप्रेस में एक सिपाही वो पागल हो जाता है और वो अपने सीनियर को मार देता है, उसके बाद लोगों को मार देता है, तब आप ये नहीं कहते कि वो मार दिया, तब आप मुसलमान और हिंदू खोजते हैं। और अगर यही हिंदू मुसलमान खोजना है और उसके बाद राहुल गांधी का ये बयान फिर से कॉपी पेस्ट हो जाता है कि देश भर में केरोसिन छिड़का हुआ, आग लगानी, तो केरोसिन कैसे छिड़का हुआ है? केरोसिन ऐसे छिड़का हुआ है कि योगी आदित्यनाथ चुनाव जीतते हैं और कुशीनगर में बाबर मुसलमान वो मिठाई बांटने लगता है और कहता है कि भाई योगी जी जीत गए, बगल के पड़ोसी उसको पीट कर मार देते हैं, मुस्लिम्स अंडर अटैक, मुसलमान मार दिया जाता है। जयपुर में अभी 10 दिन पहले की घटना है, एक महिला कहती है कि मैं भाजपा समर्थक हूं, अपने घर के बाहर बीजेपी का बोर्ड लगा लेती है। 200 मुसलमानों की भीड़ उसको घसीट कर बाहर निकालती है और बुरी तरह से पीटती है। बरेली में एक महिला अपने घर में चर्चा में बता देती है कि अरे भाई हमने तो योगी जी को वोट कर दिया था, उसका जो शौहर है, उसके जो मामू हैं, पूरा परिवार मिलकर कहता है तीन तलाक, इसको घर से बाहर निकाल दो। मौलाना गुलाम मोहम्मद वास्तनवी सूरत के बहुत बड़े शिक्षाविद हैं, दारुल उलूम के वीसी रहे देवबंद के, उन्होंने कहा कि भाई मोदी के राज में मुसलमानों को कतई पीछे नहीं धकेला गया, उन्हीं को धकेल दिया गया। सवाल यह है कि आप किसी नैरेटिव को कैसे गढ़ना चाहते हैं। इस देश में सर्वाधिक दंगे कांग्रेस के शासनकाल में हुए। क्या यह कहा जाए कि नेहरू जी से लेके इंदिरा जी से लेके राजीव जी से लेके सब के सब लोग सिर्फ दंगा कराते थे? यह कहना उचित है क्या? नहीं कहना चाहिए इस तरह से। लेकिन अगर आज एक घटना होती है और आप सीधे नरेंद्र मोदी को खांचे में घेर कर उनकी पॉलिसी पर बात करिए ना, उनकी कमियों पर बात करिए ना, उन पर घेरिए। लेकिन चूँकि 2024 का चुनाव आ रहा है तो राहुल गांधी बस एक बात बोलेंगे, केरोसिन। केरोसिन किसने छिड़क दिया है भाई? देश में हर बात को आप हिंदू मुसलमान करते हैं, थोड़ा तो बचिए।
नहीं नहीं आरोप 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 ये आप इसमें किसकी राजनीति है वही जानने के लिए आप लोगों से बात कर रहे हैं। आरोप क्या आरोप क्या है कि आपने कहीं हिंदू मुसलमान का झगड़ा लगा दिया, कहीं आपने हिंदू क्रिश्चियन का झगड़ा लगा दिया। फॉल्ट लाइंस उधेड़ने का काम जो है वो आज के दौर में चल रहा है और उसी में उसी का इंपैक्ट होता है जब एक वो एक एक पुलिस वाले का दिमाग खराब हो जाता है और फिर वो गोली चला देता है और फिर उसके बाद नाम लेना शुरू करता है मोदी योगी।
नहीं देखिए वो जो जो ट्रेन वाली जो घटना, देखिए ये जो घटना है नूह की हुई या Manipur की हुई या बरेली में, ये भीड़ की हिंसाएँ हैं। तो मैं उसको कोई जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वो भीड़ एक माहौल बनता है, उसमें भीड़ हिंसा करती है और दोनों तरफ से, तो वो भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है, गंभीर है। लेकिन ये जो सिपाही वाली घटना हुई है ना, ये इसकी गंभीरता समझिए आप। एक सिपाही उसके हाथ में स्टेन गन या एस एल आर राइफल है और उसका दिमाग ख़राब होता है, जिस कारण से हो, चाहे वो सांप्रदायिक कारण से हो या आप उसके नौकरी के फ्रस्ट्रेशन रहे हो, जो भी रहे हो, अब वो एकदम से फायरिंग कर देता है, अपने सीनियर को मारता है और तीन को और मारता है।
अब आप सोचिए कि कितना जो हमारे जवान, आप मेट्रो में चलते हैं वहाँ आपको सिक्योरिटी वाले गेट पे मिल जाते हैं, आप कहीं जाते हैं एयरपोर्ट पे जाते हैं, हर जगह वो हथियार बंद है। तो अगर इस ये मतलब मैं हिंदू मुस्लिम एंगल से देख ही नहीं रहा हूँ उसको, मैं तो इस एंगल से देख रहा हूँ, नहीं मैं तो इस एंगल से देख रहा हूँ कि क्या हमारी फोर्सेस भी रेडिकलाइज हो रही हैं क्या इस माहौल में।
सर विपक्ष तो सारा उसी से देख रहा है। अरे ये जनरलाइजेशन नहीं है विनोद जी,
नहीं, जनरलाइज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जैसे कहते हैं हांडी का चावल देखा जाता है तो ये अलार्म है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हो गई हैं, लेकिन अलार्म है। इस पर गृह मंत्रालय को, इस पर फोर्सेस के जो टॉप ब्रास लोग हैं उनको सोचना चाहिए और उनको इस पर इसके लिए जो मुकम्मल उपाय हैं, कोर्सेज, साइकोलॉजिकल उनके ट्रीटमेंट, जवानों की उनकी छुट्टियां, क्योंकि सब चीज़ें जुड़ती हैं, उन पर जो तनाव है, उन पर प्रेशर है, उसी में ये चीज़ भी आ जाती है। तो ये
लेकिन सर ऐसी कितनी घटनाएं हम लोग देखते होती हैं तनाव में आकर के, कभी फौज में भी होती
देखिए होती हैं, इसलिए तो चिंता की बात
सीनियर को मार देते
है, सीआरपी में
मार
अधिकारियों को।
होती है, कहीं कहीं होती है।
हाँ, लेकिन इसमें तो जो जिस तरह की बात आई है ना कि उसने जो नाम लेके कहा योगी जी और मोदी जी का, जैसा कि मतलब सोशल मीडिया पर देखा मैंने तो वो वीडियो वो चला, मैं कह रहा हूँ कि वो उसके ऊपर प्रेशर रहा होगा, तनाव रहा होगा।
हाँ,
मैं खाली इसको उस नजरिए से देख रहा हूँ कि हमारे जवान जो हमारे संवेदनशील जगहों पर तैनात हैं, उन समय समय पर उनका एक इंडोक्ट्रिनेशन होना चाहिए साइकोलॉजिकल, उनके साथ तमाम सारे जो इवेल्युएशन भी होना चाहिए, और उनके साथ जो इन्फ्लुएंसर लोग हैं जो अच्छे तरीके से उनके साथ उनका एक कोर्स होना चाहिए, योग वगैरह में उनको जो है थोड़ा करना चाहिए, ताकि उनके जो मानसिक तनाव और मानसिक जो चीज़ें हैं, अगर कोई फोर्स किसी तरह की उनके रेडिकलाइजेशन की साजिश कर भी रही है तो वो ना हो, ये देखने की बात है।
इवैल्यूएशन होना चाहिए।
मैं इसको इस नज़र से देख रहा हूँ, हिंदू मुस्लिम नज़र से नहीं देख रहा हूँ।
देखिए यही ये समीर साहब, यही कि यही क्या बताया जा रहा है आज कि आपका एक जवान जो है, पुलिस का जवान, वो रेडिकलाइज हो गया, उसने मुसलमानों को मार दिया। यहाँ बीएचपी बजरंग दल की यात्रा को लेकर के दंगा हरियाणा में हो गया और वहाँ हिंदू ईसाई का झगड़ा लगा दिया गया Manipur के अंदर। ये इल्जाम है।
बिल्कुल, देखो विपक्ष का काम है आरोप लगाना, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन मैं एक बात विनोद जी सरोज ने जो कहा वो एकदम सही है। अभी जब अरुण जेटली जब पहली बार रक्षा मंत्री बने थे, वित्त के साथ रक्षा मंत्रालय का भी उनके पास प्रभार था, तब उन्होंने रक्षा मंत्रालय में जब पहली पत्रकार वार्ता ली थी तब उन्होंने बहुत स्पष्ट कहा था अरुण जेटली ने जी ने कि हमारा दाम सेना को हम मजबूत करेंगे, इसके अलावा सैनिकों को कैसा बेहतर हम एनवायरनमेंट दे सकते हैं, उनके बीच बीच कैसे एक अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं और कैसे उनको मेंटली कूल ज़्यादा रखा जा सकता है, जिसके अंदर उनके फील्ड में जो है वो एग्रेसिव ना हो, वो किसी तरह की ऐसी हरकत ना करे जो समय समय पर सुनने में आती है कि किसी सेना ने अपने अधिकारी को मार दिया, छुट्टी नहीं दी तो सैलरी को लेकर कुछ मामला हुआ तो उसने सियाचिन पे पांच अपने अधिकारियों को मार दिया था। तो इस बात पर अरुण जेटली ने कहा था कि इसके मामले में हम बहुत रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर पैसा भी लगाएंगे और हमारी जो इंटरनल टीम है आर्मी की वो इसको बहुत गंभीरता से ले रही है और हम इस मामले पर ध्यान देंगे।
हम्म नहीं नहीं, इस मामले को तो तनाव या डिप्रेशन से जोड़ा ही नहीं जा रहा ना, इसको तो सीधा कहा जा रहा है कि
बिल्कुल जोड़ा
नहीं नहीं
ये तो रेडिकलाइज आदमी था, ये तो ये तो अतिवादी हो गया था, मोदी योगी के दौर की देन है।
नहीं, एक आध एक देखो एक एक आदमी के हृदय होने से पूरे डिपार्टमेंट को नहीं कहा जा सकता।
नहीं नहीं मोदी
ऐसा तो एक आदमी हर विभाग में मिलता है, सिर्फ सेना ही में नहीं।
ओवैसी बार बार कह रहे हैं ये टेरर अटैक है, आतंकी हमला।
नहीं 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 नहीं, ये आतंकी अटैक नहीं है।
देखो देखिए सौरभ, ओवैसी
एक एक व्यक्ति एक व्यक्ति का ये एग्रेशन है, वो किस रूप में निकला, निकलने के बाद उसने उसको किस रूप में प्रदर्शित किया, घर के, उसका घर के लोग कह रहे हैं कि भाई वो अपने अधिकारियों से परेशान था, इसलिए उसने ऐसी हरकतें करी है।
ओ ओ हाँ साइकोलॉजिकल देखिए ओवैसी जी ओवैसी ओवैसी जी तो मतलब उनका तो हर जगह एक्सपर्ट कमेंट आना ही आना है।
बाकी बाहर दूसरा चल वीडियो चल रहा है।
वो कहीं भी आ सकते हैं, वो उनकी उनकी बात छोड़िए, मैं तो खाली ये कह रहा हूँ, जैसे Manipur में हुआ, अब Manipur में जो कुकीज़ और मैथीज के बीच में हुआ, वो हिंदू मुस्लिम, हिंदू ईसाई से ज़्यादा वो जातीय संघर्ष उनका था, है?
वो है भी नहीं, ठीक बात
बिल्कुल।
और उस जातीय संघर्ष में एक एंगल ये भी आ गया, चूंकि संयोगवश नब्बे परसेंट कुकीज़ ईसाई हैं और नब्बे परसेंट मैथीज हिंदू हैं, तो वो वो भी जुड़ जुड़ गया। लेकिन वो उनका झगड़े की जड़ तो जाती है, लेकिन वहाँ दुर्भाग्यपूर्ण ये हुआ कि पूरा प्रशासन बट गया, वहाँ वाकई प्रशासन रेडिकलाइज हो गया दोनों तरफ से, अधिकारी जो थे बिल्कुल ही रेडिकलाइज हो गए, हथियार सप्लाई कर दिए गए, चार हज़ार हथियार दे मतलब लूट गए
पुलिस के हथियार सप्लाई कर दिए दोनों के बीच में।
ठीक
या लुटवा दिए गए। तो ये स्थिति एक वो है, और इसके लिए मैं मोदी योगी की बात नहीं कर रहा हूँ, मोदी कोई प्रधानमंत्री कोई मुख्यमंत्री अपने देश में अपने राज्य में हिंसा या तनाव या दंगा नहीं चाहेगा, कोई भी हो, क्योंकि अब अब खट्टर साहब को जवाब देना पड़ रहा है ना, नूह में जो हुआ या मेवात में हो रहा जवाब तो जवाबदेही तो खट्टर साहब की है, वीरेंद्र सिंह क्या बच सकते हैं क्या जवाबदेही से?
ठीक
कोई भी नहीं बच सकता।
ठीक। अब
नहीं, लेकिन सौरभ जी इसमें एक लाइन जोड़ दूं मैं। इसके पहले इस तरह की घटनाओं पर देश की, देश के पत्रकारों की, देश के बुद्धिजीवियों की प्रतिक्रिया किस तरह से होती थी? वो कहते थे, जो अभी विनोद जी ने कहा बहुत सही बात कही और पूरी तरह से शब्दशः मैं सहमत हूं कि ऐसे मसलों पर जिसकी बात होती है, पुलिस रिफॉर्म की बात होती है, फोर्स के रिफॉर्म की बात होती है, उनको कैसे स्ट्रेस उनका कम हो, तनाव कम हो, उसकी बात होती है, किस तरह की चीजें हैं जो उनके साथ की जा सकती है।
जी।
लेकिन अब क्या बात होती है, अब देश के किसी भी हिस्से में कोई भी घटना होगी नरेंद्र मोदी की वजह से, और दुर्भाग्य से इस देश के बुद्धिजीवियों ने उसमें भी मोदी भक्त, योगी, योगी भक्त और ये हो गया, हिंदू मुसलमान कर दिया, इससे बचिए, बहुत जहर फैला रहे हैं लोग।
आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपने सांसदों से मुलाकात का सिलसिला लगातार जारी है। ये सोमवार से सिलसिला शुरू हुआ है, अलग अलग बैचेस में वो मुलाकात कर रहे हैं और वहां से खबर निकल करके जो आ रही है वो ये आई कि उन्होंने अपने सांसदों से ये कहा है कि आप मोदी और मंदिर इसको छोड़ करके बताइए कौन से तीन मुद्दे हैं, अपने संगठन को बताइए आपके अपने क्षेत्र के क्या तीन मुद्दे हैं और उनको कहिए कि इन पर काम करें। दूसरी महत्वपूर्ण बात उन्होंने यह कही कि कोई भी सांसद अपने टिकट को लेकर के किसी भुलावे में ना रहे, इस मुगालते में ना रहे कि आपका टिकट कंफर्म है, टिकट कट भी सकता है। और इसकी वजह उन्होंने ये बताई है कि बहुत सारे लोग हैं जिनकी आकांक्षाएं हैं, उन सबका सम्मान करना होगा। इसके अलावा पिछड़े वर्ग से और खासकर महिलाओं को इस बार टिकट में जो है वरीयता देना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि इसको अपने कामकाज पर कोई आप टिप्पणी ना माने, आपको अगर टिकट नहीं मिलता है लोकसभा का तो आपका काम ठीक नहीं था या आपसे कोई नाराजगी है, ऐसा नहीं है, बल्कि भविष्य में हम आपके लिए कोई और काम भी ढूंढ करके रखेंगे, आपको आगे कैसे बढ़ाया जाए उसकी भी चिंता पार्टी करेगी। तो ये सारी बातें जो है मोदी जी कह रहे हैं। एक इशारा तो उन्होंने साफ साफ ये दे दिया कि टिकट कटेंगे। सीधी सी एक लाइन की बात है,
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, एक तो टिकट कटने का इशारा दे दिया और एक उन्होंने बहुत बढ़िया बात कही है कि मोदी और मंदिर के अलावा बताओ।
बताओ।
ये जो आप मान के समझे हो कि मोदी और मंदिर के नाम पर हम चुनाव जीत जाएंगे, अपने क्षेत्र में न जाइए, कार्यकर्ताओं के साथ सही व्यवहार न करिए, लोगों के काम न करिए, विकास कार्यों की तरफ ध्यान न दीजिए, खाली दिल्ली और लखनऊ में रहिए, तो इससे काम चलने वाला नहीं है। ये उन्होंने बिल्कुल साफ संकेत दिया। और हमेशा, और यही देखिए, यही इशारा ऑर्गेनाइजर ने भी अपने लेख में लिखा था, जिसको दूसरे तरह से इंटरप्रेट किया गया नाम पर।
कि मोदी और हिंदुत्व के नाम के भरोसे ना रहें।
मतलब उनका कहने का, उस, उस लेख का मतलब यही था कि खाली मोदी और हिंदुत्व के भरोसे ही आप नहीं रह सकते, आपको और काम भी करने पड़ेंगे, सरकारों को भी और सांसदों को भी। तो मोदी जी ने एक तरह से उस चीज़ को और तरीके से सांसदों से कहा कि भाई अगर आपको चुनाव जीतना है तो अपने क्षेत्र में जाइए, जनता के बीच उपलब्ध रहिए, कार्यकर्ताओं को समय दीजिए, पार्टी की जो रीति नीति और कार्यक्रम है उनको बीच में ले जाइए। खाली ये मत सोचिए कि मोदी जी आएंगे हम जीत जाएंगे।
ये प्रोएक्टिव अप्रोच दिखाता है पार्टी की और मोदी जी की।
बिल्कुल बिल्कुल
भाई आपके आप आप खुद कह रहे हैं मेरे भरोसे में मत रहना, अपना बताओ,
हाँ नहीं, उनका ये है कि भाई मंदिर और मोदी का जो जो लाभ है वो तो मिलेगा ही आपको, लेकिन खाली उसी लाभ के भरोसे मत रहिए कि हम नैया पार लग जाएगी। तो आपको अपना काम करना पड़ेगा, अपनी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। ये है ना जो हमारे अवधि में कहावत है, बड़ी दिलचस्प कहावत है कि अपने ही मरे स्वर्ग मिले थी, खुद मर के ही स्वर्ग मिलता है।
खुद मर के स्वर्ग मिलता है।
तो ये जो है मतलब रहना पड़ेगा। और इसलिए उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, मुझे लगता है कि कोई भी नेता ये बहुत इससे बेहतर बात नहीं कह सकता है अपने सांसदों से कि खाली मेरे भरोसे मत रहिए, ये जमाना गया इसलिए। और देखिए मोदी जी 2014 और 2019 में भी जब पूरा चुनाव उनके नाम पर जीता गया, तब भी वो इस बात को कहते रहे हैं कि चुनाव अकेले एक नाम से एक उससे नहीं होता, उसके लिए पूरी मेहनत करनी पड़ती है।
नहीं, अब सवाल ये उनको ये कहना क्यों पड़ रहा है?
और खुद कितनी मेहनत करते हैं।
क्या पार्टी का बहुत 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 बड़ा हिस्सा मोदी मंदिर, मोदी या मोदी मंदिर के भरोसे ही है?
नहीं खैर, ये तो मोदी जी ने भी कराया, तभी उनके भरोसे चुनाव जिता के दे देते हैं। <laughs> सांसद जी लोग मौज करते रहते हैं, कहते हैं बस टिकट मिल जाए, तो ये तो मोदी जी ने ही कराया है ना। लेकिन ये भी बात सच है कि देश में शायद इस तरह का पहला नेता होगा, 2014 चुनाव जीते, सभी सांसदों के साथ बैठक की, कहा दो काम मत करना, अपना पीए पुराना वाला मत रख लेना जो नॉर्थ एवेन्यू साउथ एवेन्यू मंत्री आवास घूमता रहता है, और माली कुक ये पुराने वाले मंत्री जी सांसद जी का मत रख लेना। पहली बात कही। 2014 चुनाव के बाद मिड टर्म में कहा, 2019 के पहले क्या कहा? कहा आप में से बहुत से लोगों के टिकट इसलिए नहीं कटेंगे, दरअसल असली बात इसलिए कट जाएंगे कि आप लोगों ने अपने क्षेत्र की जनता को टेकन फॉर ग्रांटेड ले लिया। आप अपनी स्कीम, अपनी योजना, सरकार काम करती है, आप सरकार की योजना को बढ़ाने में ही आपको संकोच होता है। आप जो उस वक्त कहा जाता था, जो उस वक्त की रिपोर्ट थी कि जो आदर्श ग्राम योजना थी, सांसद आदर्श ग्राम, उस पर बहुत ज्यादा लताड़ लगाई थी कि भैया आप लोग वो काम नहीं कर रहे हो, अपना एक गांव नहीं सुधार पा रहे हो तो क्या करोगे। 2019 19 के बाद की बैठक में फिर से समझाया कि आप सारे लोगों को जो काम करना है, पार्टी का काम बढ़ाना है, छवि बेहतर करनी है, लेकिन आपकी अपनी छवि क्या है। और अभी तीन लगातार जो तीन बड़ी बैठकें हुई अलग-अलग राज्यों में और अब केंद्र में हो रही है, वो पूछ रहे हैं कि आपकी कौन सी उपलब्धि है बताइए। ये दरअसल मोदी और मंदिर के अलावा जो सुझाव की बात है वो पूछा यूँ क्या गया कि आपने क्या किया, आप अपने उदाहरण से बताइए, यह सुझाव नहीं मांगा गया है। उन्होंने साफ कहा आपने अपने क्षेत्र में कोई योजना इंप्लीमेंट की हो जरा उसको बता दीजिए, अच्छी होगी दूसरे लोग भी इंप्लीमेंट करेंगे। कुल मिलाकर एक नेता जो फीडबैक खुद लेकर उस पर अमल करता है, अपने सांसदों को फीडबैक लगातार लेने के लिए कहता है, दबाव जनता का बना रहे ये तय करता है। वो तो ये भी कह रहे हैं कि आपके यहां कोई इन्फ्लुएंसर है तो वो आपकी बात कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दिल्ली के मीडिया में छप रहे हो तो ठीक है, क्योंकि पहले उन्होंने कहा था कि मीडिया में छपने के लिए नहीं, लेकिन आपकी बात पहुंचाने के लिए आप मीडिया का इस्तेमाल कर पा रहे हैं क्या।
ऐसा आपने कहा तो मेरे दिमाग में सवाल आया, क्या ये 300 सांसद हैं मोदी जी के, क्या इनका सबका फीडबैक आता होगा इंडिविजुअल का? क्या मोदी जी का रख पाते होंगे ट्रैक, मेरा कौन सा सांसद कहाँ है, क्या कर रहा है?
मैं मैं एक उदाहरण बता देता हूं और आज नाम लेके बता रहा हूं, आमतौर पे बचता हूं मैं इससे क्योंकि उन लोगों के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा, लेकिन मैं नाम लेके बता रहा हूं। लक्ष्मीकांत वाजपेयी अभी तो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हो गए हैं, अभी सचेतक हैं, अभी झारखंड के प्रभारी हैं, लेकिन उस दौर में बड़े किनारे किनारे से थे, उत्तर प्रदेश की राजनीति में साइड लाइन थे, उनके समय में ही तिहत्तर सीटें आई थी, तब वो अध्यक्ष थे उसके, लेकिन फिर भी वो साइड लाइन हो गए।
अध्यक्ष थे।
उन्होंने प्रधानमंत्री जी से वो मिलने गए और प्रधानमंत्री से जब वो मिलने गए तो मोदी जी ने उनके पिछले छह महीने के हर कार्यक्रम की एक एक बात उनको बता दी। और ये मुझे कहीं बैठक में कहीं बैठा हुआ था मैं, उस चर्चा में वो बता रहे थे कि इस तरह से मोदी जी देखते हैं। अब आप सोचिए कि अगर एक नेता जो उस वक्त उत्तर प्रदेश में, चूंकि उस वक्त जो राजनीति थी उसमें पूरी तरह से प्रभावी सुनील बंसल थे, ये आउट हो गए थे, तो लग रहा था कि अरे इनका तो कोई महत्व नहीं है, लेकिन उनके बारे में ये सब कुछ था। और देखिए जब अचानक होता है तो अचानक वो Rajya Sabha भेज दिए जाते हैं, अचानक वो सचेतक बना दिए जाते हैं, झारखंड के प्रभारी बना दिए जाते हैं और अब राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना दिए गए। तो मुझे लगता है कि एक भी सांसद ऐसा नहीं, और मैं तो सांसद नहीं कहूंगा, एक भी पदाधिकारी नहीं है जिसकी रिपोर्ट नरेंद्र मोदी के पास नहीं जाती हो। और जब फैसले होते हैं तो हम लोग टीवी पर बहस करते रहते हैं, फैसला तो उस रिपोर्ट की वजह से होता है।
देखिए दो बातें हैं इसमें समीर साहब, एक तो ये कि खुद प्रधानमंत्री कितना प्रोएक्टिव हैं और कहीं कोई वो कसर नहीं छोड़ रहे हैं कि कहीं हमारी तैयारी में कमी ना रह जाए, पार्टी को भी इसके लिए गेयर अप कर रहे हैं। दूसरी ओर जो एक बात उन्होंने और कही इन्हीं सांसदों से मुलाकात में कि विपक्ष की चिंता मत करना, विपक्ष कुछ नहीं बिगाड़ेगा तुम्हारा, इसकी चिंता तुम मत करना, अपना काम करो। तो ये विपक्ष को कहीं हल्के में लेने वाली बात तो नहीं है।
नहीं, विपक्ष को हल्के देने वाली बात नहीं। मोदी जी ने कल एक बहुत इंटरेस्टिंग बात उन सांसदों से पूछी। मोदी जी ने उनसे बैठकों में पूछा कि केंद्र की योजनाओं के आपके क्षेत्र में कितने लाभार्थी और आप जहाँ के सांसद हो वहाँ ऐसी कौन सी बड़ी तीन योजना है जिनसे आपको लाभ हुआ है, क्या आप बता सकते हो? आधे ज़्यादा सांसद से बता नहीं पाए। मोदी ने उनको बहुत स्पष्ट बोला कि केंद्र की योजनाओं से जो लाभार्थी है उसका पूरा डाटा आपके पास होना चाहिए कि किस योजना से कितने लाभार्थी आपके क्षेत्र में, किस योजनाओं का प्रॉपर लाभ नहीं पहुंचा, उस लाभ को पहुंचाने के लिए आपने जमीनी स्तर पर क्या किया है, कैसे जनता को आप अवेयर कर रहे हो कि कौन केंद्र सरकार की कौन सी योजना आप तक पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है, स्थानीय संगठन का आप उसमें मदद ले रहे हो कि नहीं है, डबल इंजन की सरकार है तो सरकार के सहयोग से आपने क्षेत्र में कितनी योजना लागू कर रहे हो। एटी परसेंट सांसद ये एट, ये एटी परसेंट सांसद बता नहीं पाए।
ये तो यूनिट टेस्ट हो गया, जैसे स्कूलों में होता है वैसा हो गया। अच्छा
और मोदी जी ने बोला कि अगली बार आओगे तो तैयारी के साथ आना पूरा, मैं आपसे पूछ लूंगा किसी से भी कितनी योजना है।
अच्छा,
मतलब मोदी जी के पास ये पूरी जानकारी कि जो सांसद का तो बैठे थे उन सांसदीय क्षेत्र में किस केंद्र की योजना से कितने लाभार्थी, ये डाटा मोदी जी के पास था, लेकिन इंडिविजुअल सांसद बताने की स्थिति में नहीं थे तीन योजनाओं के नाम प्रॉपरली कि पहले पे ये योजना है, दूसरे पे ये, तीसरे पे ये, और इस योजना का लाभ अभी नहीं मिला है और आने वाले छह समय में है, तीन महीने में योजना वहां तक पहुंचा जाएगी,
इसीलिए उनको ये भी कहना पड़ा कि फिर टिकट का भी देख लेना।
इसलिए बोला। और आप देखिए 2019 में इसी कारण 19 सांसदों के उत्तर प्रदेश से टिकट काट दिए थे, 19 सांसदों की सीट बदल दी गई थी, क्योंकि अब सांसदों के मन में ये घर कर गया है तो सांसद नहीं विधायक को भी लगता है कि मोदी का चेहरा दिखाएंगे और जीत जाएंगे।
देखिए, लेकिन एक एक बात तो और है ना, जो उन्होंने कही कि भाई इतने आकांक्षी लोग हैं, पार्टी बड़ी हो रही भैया, पार्टी में लोग हैं, हर कोई ना सांसद विधायक बनना चाहता है।
देखिए
आप दो बार हो गए, चलिए कुछ और काम कीजिए, पार्टी के लिए थोड़ा कुछ करिए, तो ये होना भी चाहिए।
मोदी जी मोदी जी ने एक मोदी जी के ज़माने में बीजेपी में एक अच्छी बात ये हुई है कि जैसे Rajya Sabha देने में जिसको Rajya Sabha एक बार दे दी, छः साल उसके हो गए, तो उसके बाद जरूरी नहीं कि उसको दोबारा रिपीट किया जाए।
बिल्कुल,
ये नहीं जैसे पता लगा छः छः टर्म नेता चले आ रहे हैं Rajya Sabha में, Rajya Sabha उनके नाम लिख गई, ऐसा ऐसा नहीं किया इन्होंने, ठेकेदारी नहीं है।
हाँ सही बात, ठेकेदारी नहीं देते।
और दूसरी बात यह है कि ऐसे ऐसे लोगों को Rajya Sabha दी गई है जो बिल्कुल जो जमीनी स्तर के वर्कर थे, जिनको कोई नहीं जानता था, हम लोग नहीं जानते थे, और पता लगा
और पार्टी के वरिष्ठ
लेकिन
अचानक आ गए।
नेताओं का भी लिहाज नहीं किया।
विनोद जी फर्क यह ना कि Rajya Sabha जब आप देते हैं कि जिसको मिलती है तो वो भी अंदर से एक भाव रहता है कि तो कृपा से मिली है। जब लोकसभा कोई लड़ता है, भले ही वो भले मोदी जी के नाम पर लड़ा, लेकिन लोकसभा में उसको अप, अपना भी कुछ अंश दिखता है ना कि भाई लोकसभा मैं लड़ा, मैं जीता, हाँ लड़ना पड़ता, उसको ये लगता है कि भाई भाई जब उसको टिकट नहीं मिलता तो फिर उसको दिक्कत होती है कि मैं दो बार जीत करके आया था फिर भी मुझे टिकट नहीं मिला।
बिल्कुल नहीं, ल, ल, लड़ना पड़ता है ना चुनाव उसको, नहीं तो उसको फिर ये बात आपकी सही है, तकलीफ आज की के सांसदों में ये हो जाता है, एक बार टिकट मिल गया तो ये मान के चलते हैं कि उन जब तक वो उनके हाथ पर चलते रहे टिकट उन्हीं को मिले और उसके बाद उनके परिवार के किसी व्यक्ति को मिले। ये हर पार्टी के सांसद जो है ये मान के चलता है।
और भाजपा के अंदर मोदी जी ने मतलब इस लिहाज नहीं किया। आप देखिए आडवाणी जी का टिकट काटा, मुरली मनोहर जोशी को काटा, सुमित्रा महाजन, सबकी उम्र हो चुकी थी, लेकिन ये चाहते थे कि सांसद बने, लेकिन पार्टी ने बोला कि नहीं, अब युवा वर्ग आएगा, आप सीनियर हो, आप मार्गदर्शक बनिए, पार्टी के आप सम्मानीय नेता है, और युवा टीम तैयार की है। आप देखिए तेजस्वी सूर्या को लेके आ गए अट्ठाईस साल में सांसद बना के कर्नाटका से,
नहीं अभी आप ये देख लीजिए, अभी संगठन बना ना,
अब आपने अब आपने आडवाणी जी और वो बात उनकी बात छेड़ी है, अब जो चर्चाएं चल रही हैं, मैंने देखा, मैंने तो इस पर बाकायदा किसी ने एक लेख लिखा हुआ था वो पढ़ा, उसमें ये सवाल पूछा गया था कि मोदी साहब ने तीसरा टर्म जो है वो तो कह दिया कि तीसरा टर्म हम आ रहे हैं, लेकिन चौबीस का चुनाव है, चौहत्तर हो जाएँगे, फिर अगले साल पिचहत्तर हो जाएँगे, उसके बाद क्या होगा?
तेजस्वी
नहीं नहीं, वो तो उनके ऊपर है। देखिए, कई बार नेता जो है इन सब चीज़ों से ऊपर होता है और वो फैसला खुद मोदी जी ही लेंगे। मैं दूसरी बात कर रहा था, आप देखिए अभी संगठन बना, टीम बनी नई नड्डा जी की, उसमें रविशंकर प्रसाद, प्रकाश जावड़ेकर, डॉक्टर हर्षवर्धन, मुख्तार अब्बास नकवी, जितने पुराने नेता थे जो अभी भी मतलब जिनका कोई नहीं है उसमें संगठन में, जबकि उम्मीद ये थी शायद संगठन को जिम्मेदारी मिले या कोई मंत्री जाए संगठन में, लेकिन तो वो जो चर्निंग है संगठन की, वो जब से मोदी जी ने और अमित शाह के, के हाथ में पार्टी की कमान आई है, तब से वो चर्निंग लगातार चल रही है।
ठीक।
वो नहीं है कि एक बार अगर आप शीर्ष पे पहुंच गए तो आप ये मान के चलो कि बस अब हम जब जीवन पर्यंत जो है पार्टी के शिखर पर रहेंगे।
तो इस पार्ट इस मशीन पार्टी की मशीनरी की ऑयलिंग ग्रीजिंग जो है वो लगातार चल रही है।
हाँ, ये ये
नहीं, और इससे इससे कम से कम एक लाभ तो होता है ना, मंत्री, सांसद, विधायक, Rajya Sabha, ये सारे लोग बदलते रहते हैं, तो उनके बहाने ही सही कम से कम कुछ लोगों को तो लाभ मिलता रहता है।
लेकिन इन्होंने एक
एक नए तरह के लोग उस पार्टी सिस्टम में, जिसको हम पावर कॉरिडोर कहते हैं, उसमें घुसते हैं। लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा कि इसमें भारतीय जनता पार्टी को जो बहुत ध्यान देने की जरूरत है कि उनका अपना कार्यकर्ता तो कहीं मिसिंग नहीं हो रहा है, क्योंकि पार्टी जब बड़ी होती है तो ये बड़ा संकट होता है, कैडर के लोग, उनके वर्कर, क्योंकि वो बहुत दौड़ के नहीं आएगा।
हाँ,
उसके मन में ये भी एक थोड़ा रहता है कि अरे हम तो कब से हैं, जो नए नए वाले आए थे चौदह के बाद वाले, ये सारा हिस्सा हमारे ले जा रहे हैं।
हमने तो जीवन दे दिया।
तो ये एक संकट है, इससे भी निपटना चाहिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।